Hello guys, welcome to my channel. So आज हम इस वीडियो में पहला प्रोग्राम C लैंग्वेज में कैसे बनाते हैं वो मैं आपको दिखाऊंगी और साथ ही में C प्रोग्राम का स्ट्रक्चर आपको समझाऊंगी। तो मैं यहाँ पे सॉफ्टवेयर यूज़ कर रही हूँ टर्बो C प्लस प्लस। आप चाहे तो कोई भी सॉफ्टवेयर यूज़ कर सकते हैं। ओके गाइस, तो मैं यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने अपना टर्बो C प्लस प्लस ओपन कर लिया है और साथ ही में मैंने इस फाइल का नाम भी दे दिया है टेस्ट डॉट सी। और याद रखिए गाइस कि हमारे जो C लैंग्वेज का एक्सटेंशन है वो है डॉट सी। तो अगर आपको ये जो फाइल है वो सेव करनी है तो जस्ट यहाँ पे फाइल में जाके आपको सेव एस करना है और यहाँ पे अपना फाइल का नेम इनपुट करना है एंड then ओके करना है। ओके, तो मैंने यहाँ पे अपनी फाइल ऑलरेडी सेव की हुई है जो है टेस्ट डॉट सी। उसके बाद हम यहाँ पे हमारा पहला C प्रोग्राम लिखेंगे। तो गाइस यहाँ पे आपको हेडर फाइल इंक्लूड करानी होगी जो है include stdio.h। stdio.h refer करता है स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट लाइब्रेरी, जिसकी मदद से हम कीवर्ड, स्टेटमेंट्स, फंक्शंस जैसे कि printf है, scanf है, वो सारे फंक्शंस यूज़ कर सके। तो गाइस ये जो लाइन है वो हमें लिखना ज़रूरी है हमारे एवरी C प्रोग्राम की फाइल में। और जैसे जैसे आपको जैसे फंक्शन की ज़रूरत हो वैसे वैसे आप अपनी फाइल इंक्लूड करा सकते हो। नाउ उसके बाद हमारा आएगा main function, because main function is the starting point of all the C program. तो आपको main function लिखना ज़रूरी है, विदाउट main function आप अपना C प्रोग्राम बना नहीं सकते। तो मैं यहाँ पे लिख रही हूँ void main, then counts, उसके बाद आएगा हमारा curly ब्रेसिस और curly ब्रेसिस के अंदर हमारा कोड आएगा रन करने के लिए। ओके, तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने void main लिया है क्योंकि मेरा जो प्रोग्राम है वो है विदाउट रिटर्न वैल्यू। अगर आपका जो प्रोग्राम है वो वैल्यू रिटर्न कर रहा है तो आपको void की जगह पे इंटीजर लिखना होगा। नाउ अब मैं यहाँ पे सिंपल हमारा जो प्रोग्राम है वो होगा कि मैं यहाँ पे अपना नाम इनपुट कराना चाह रही हूँ यूज़र की मदद से। तो उसके लिए मुझे यहाँ पे वेरिएबल चाहिए होगा। तो मैं यहाँ पे डेटा टाइप ले रही हूँ कैरेक्टर और मेरा वेरिएबल होगा नेम और मैं यहाँ पे उसकी वैल्यू असाइन कर रही हूँ टेन। तो यानी हमारा जो नाम है वो टेन तक काउंट करेगा। ओके, उसके बाद यहाँ पे एक मैसेज मैं शो कराऊंगी यूज़र को ताकि उसे पता चले कि हमें यहाँ पे हमारा जो नाम है वो एंटर करना है। Then enter your name. Okay, तो उसके बाद मैं गाइस यूज़र के पास से वैल्यू लेना चाह रही हूँ, तो हमारा जो फंक्शन है स्कैन एफ वो यूज़ होता है यूज़र के पास से इनपुट लेने के लिए। तो स्कैन एफ और उसके ब्रैकेट में मैं यहाँ पे लिखूंगी परसेंटेज एस। याद रखिए गाइस परसेंटेज एस रिफर करता है string value, percentage D refer करता है इंटीजर वैल्यू, परसेंटेज एल रिफर करता है लॉन्ग डबल वैल्यू। तो मैटर करता है आपने कौन सा डेटा टाइप यूज़ किया है। तो मैंने यहाँ पे स्ट्रिंग किया है, इसलिए मैं परसेंटेज एस ले रही हूँ। उसके बाद आपको कॉमा करके यहाँ पे आपका जो वेरिएबल है वो लिखना होगा नेम। तो इस स्टेटमेंट का मतलब है गाइस कि आपका जो वैल्यू है यूज़र ने इनपुट कराया होगा वो जाएगा परसेंटेज एस में और उसकी वैल्यू असाइन करेगा हमारे वेरिएबल को। ओके सो now again मैं यहाँ पे एक और स्टेटमेंट प्रिंट कराऊंगी ताकि यूज़र को पता चले कि आपका नाम ये है। तो मैं यहाँ पे लिखूंगी your name is, तो हमारी जो वैल्यू है वो है परसेंटेज एस और हमने असाइन की थी नेम वेरिएबल में, इसलिए मैं यहाँ पे लिखूंगी नेम। तो यहाँ पे हमारा जो output आएगा वो आएगा your name is this this this. Okay now उसके बाद गाइस आपको लास्ट में एवरी C प्रोग्राम में आपको लिखना है गेट सी एच, अगर आपका जो main function void है तो। तो गेट सी एच का मतलब ये होता है कि आपका जो output है वो एक कीवर्ड के लिए होल्ड करता है, यानी उसकी जो स्क्रीन है वो होल्ड करने के लिए। तो यहाँ पे हमारा जो प्रोग्राम है वो रेडी है। तो अब आपको अपना प्रोग्राम रन करना है, उससे पहले आपको कंपाइल करना होगा। तो जस्ट आप कंपाइल पर क्लिक कीजिए, अदरवाइज उसकी शॉर्टकट की है अल्टर एफ नाइन। तो यहाँ पे एक कंपाइलिंग पॉपअप बॉक्स ओपन हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हो कि आपकी कितनी वार्निंग्स है और कितनी एरर्स है। हमारे प्रोग्राम में कोई एरर्स नहीं है, इसलिए हम हमारा प्रोग्राम रन कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगेन आप रन पे क्लिक कीजिए, अदरवाइज इसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल एफ नाइन। तो आप जैसे ही यहाँ पे क्लिक करोगे तो output टर्मिनल में आ जाएगा एंटर your name, जो हमने printf में दिया था। तो मैं यहाँ पे दे रही हूँ जस्ट पलक। तो जैसे मैं यहाँ पे एंटर करूंगी तो आप देख सकते हो your name is पलक। अब आप देख सकते हो गाइस कि ये जो हमारा कर्सर वो अभी भी ब्लिंक कर रहा है। It means कि हमें यहाँ पे एक और की प्रेस करनी होगी कीबोर्ड की मदद से, ताकि हम हमारे जो कोड टर्मिनल है उसमें जा सके। तो मैं यहाँ पे जस्ट एंटर दे रही हूँ, तो अगेन हम हमारे कोड के टर्मिनल में आ चुके हैं। It means हमारा जो ये गेट सी एच है वो वर्क करता है हमारे output को होल्ड करने के लिए नेक्स्ट की जब तक हम प्रेस नहीं करते हैं तब तक। लेकिन गाइस अब याद रखिए कि अगर आप क्लियर स्क्रीन फंक्शन है, अगर वो आप यूज़ नहीं करते, मैंने यहाँ पे यूज़ नहीं किया है, दोबारा इस प्रोग्राम को चलाऊंगी तो आप देख सकते हो कि हमारा जो पिछला output है वो भी यहाँ पे शो कर रहा है, आप देख सकते हो। ओके, तो नाउ आपको ये जो पिछला output है उसे क्लियर करना है, तो आपको ये जो डेटा टाइप है उसके बाद आपको लिखना होगा क्लियर स्क्रीन। ओके, now अब आप कंपाइल कीजिए एंड then run कीजिए, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा जो पिछला output था वो निकल चुका है। तो अगेन मैं यहाँ पे ट्राई करूँगी, देन दोबारा इसे रन करूँगी तो आप देख सकते हैं दोबारा ये शुरुआत से ही हमारा आउटपुट दिखा रहा है। ओके, सो इसका मतलब होता है हमारी जो क्लियर स्क्रीन है वो पिछला आउटपुट को क्लियर करने के लिए होता है और गेट सी एच फंक्शन है वो आउटपुट टर्मिनल को होल्ड करने के लिए यूज होता है। ओके गाइस, अगर आपको कोई स्टेटमेंट कमेंट करना है तो यहाँ पे हम दो तरीके से कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको सिंगल लाइन कमेंट करनी है तो जस्ट आप दो बार फॉरवर्ड स्लैश कीजिए तो ये कमेंट हो गया। और अगर आपको multiple lines, one or more multiple line आपको कमेंट करनी है, then forward slash star and then आपको कहाँ तक करनी है तो मुझे यहाँ तक करनी है। मान लीजिए मुझे थ्री लाइंस कमेंट करनी है, then star forward slash. Multiple comments के लिए स्लैश स्टार स्टार स्लैश ये होगा मल्टीपल, और सिंगल के लिए आपको करनी है तो स्लैश। सो ये था हमारा first program in using C language. So I hope guys आपको ये जो प्रोग्राम है वो समझ आया होगा। अगर आपको ये प्रोग्राम है वो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरी चैनल को। Thank you.